नमस्कार स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप सिंदी में दोस्तो आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही मैध्वपून टॉपिक लिक्याई हूँ आज मैं आपको बताने बाले हूँ आम चीजें जो हो सकती है जान लेवा इन्हें आपस में मिलाकर कभी ना खाये आईए चानते हैं इसके बारे में कहा जाता है कि एक संतुलित और सही नियम के अनुसार भोजन करने वाला व्यक्ति उम्र भर नीरोगी और स्वस्त बना रहता है अलग-अलग खाये जाने वाली चीजों से हमारी शरीर को अलग-अलग प्रतार के पूशक तत्व प्राप्थ होते हैं और हर खाये जाने वाली वस्तुर हमारे शरीर पर प्रकृति के अनुसार प्रभाव भी डालती है ऐसे में दो ऐसी चीजे जिनका स्वभाव और प्रकृति एक दुसरे के विपरीत यानि अलग-अलग हो उन्हें एक के बात एक या एक साथ मिला कर खा लिया जाए तो उसकी वज़े से हमें कई गंभीर बिमारिया भी हो सकती हैं और कुछ चीजे तो एक दुसरे के इतने विरुद होते हैं जिनका सेवन करने से वो हमारे शरीर में कभी भी ठीक नहीं होने वाली बिमारियों को हमेशा के लिए छोड़ जाती है आयरवेद में ऐसी चीजों को विरुद आहर यानि की इनकम्पिटेबल फूड कहा जाता है चाई के साथ बिस्किट्स और ब्रेड्स खाना, दूद के साथ के ले या सलाथ में टमाटर और खीरे का एक साथ सेवन करना इस तरह के कई आम और रोजाना खाये जाने वाली चीजे विरुद आहर की श्रेनी में ही आती है और हमें पता भी नहीं होता हमारे शरीर में हो रही छोटी सा छोटी आम समस्या चाहे वो बालों का छड़ना हो या तोचा का खराब होना हो दिन भर ठकान या आलसाना या पेट का खराब हो जाना जातस जाता विमानिया आज कल केवल विरुद आहर की वज़े से ही हो रही है आज मैं बात करोंगे कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में जिनी एक साथ गलती से भी नहीं खाना चाही विरुद आहर आज हर जगा मौचूद है और इसका सेवन तेजी से बढ़ता भी जा रहा है क्योंकि अपने स्वात को अलग और नया बनाने के लिए बाहर के होटल और रेस्टोरांट में अधिक तर लोग ऐसी चीज़े बनाते रहते हैं और कई बार ज्यादा तर लोगों को इसके बारे में पता तक नहीं होने के कारण वो खुद भी अंजाने में लगातार ऐसे चीज़ों का सेवन करते रहते हैं जदा सोचिए हमारे शरीर को सेहत मन बनाने वाले चीज़े जैसे की दूद, अंडा, घी, दही, पालक, करेले, बादाम और कई तरह के फल भी हमारे लिए घातक हो सकते हैं यदि उन्हें खाने के बाद या पहले ऐसे चीज़े खा ली जाए जिनके साथ इनका मेल नहीं बनता हो अगर हर तरह की परियास के बाद भी आपका वजन कम नहीं हो रहा है यह सब कुछ खाने के बाद भी आपका वजन नहीं बढ़ रहा है अगर किसी तरह की विमारी से आप लंबे समय से जूच रहे हैं लेकिन वो ठीकी नहीं हो रही है तो हो सकता है कि आप खाये जाने वाले चीजों को गलत समय पर या गलत चीजों के साथ खा रहे हैं एसलीटी गैस और अपच बालों का चड़ना तोचा पर एलर्जी मस्सी और सफेद दाग होना सुराइसिस एक्जीमा या दाद सर्दी जुकाम सरदर्द और जोडों में तर्द होने के साथ साथ गले में खरास फेपड़े और किड्नी में खराबी अपच बालों का चड़ना तोचा पर एलर्जी मस्सी और सफेद दाग होना सुराइसिस एक्जीमा दाद सर्दी जुकाम सरदर्द और जोडों में तर्द होने के साथ साथ गले में खरास फेपड़े और किड्नी में कमजोरी बावसे डैविटीस तथा दिल और शरीर की दाख कीमरीयां केवल विरूर्द आहार लेने की वाज़े से ही हो सकती है आईये जानते हैं तो कौने चीजों में से एक है जो हमें किसी जानवर के जरिये प्राप्त होते हैं और ऐसी सभी खाये जाने वाली चीजी जो हमें किसी जानवर से प्राप्त होती है जैसे कि अंडा मांस और दूद आधिका सेवन करते समय हमें बहुत अधिक साउधानिया बरतनिक चाहिए क्योंकि यही वो चीज़ें जो होती ही तो हैं बहुत ही सिहत मन्द लेकिन इनका कॉंबिनेशन बहुत कम चीज़ों के साथ किया जा सकता है दूद को कभी भी प्याज केले नमकीन या नमक वाले चीज़ें खटे फल जैसे कि नीमबू संतरा पाइनेपल दही मुली कटहल मांस मचली और बै दूसरे को पचने से रोखती है दोनों के पचने का समय अलग-अलग होता है इसलिए लगातार इसका सेवन करने से हमारे शरीर के खाना पचाने की प्रक्रिया बदलती रहती है और साथ ही साथ रात के समय ठीक से नींद ना आने की समस्या भी पैदा हो सकती है पयाज कटहल और खट्टे फलों को दूद का दुश्मन माना जाता है दूद और प्याज अगर एक साथ हमारे पेट में मिल जाए तो इससे कई तरह की तवचा रोग जैसे कि सौराइसिस एक्जीमा ताद और सफेद या काले धपे हो सकते हैं और साथ ही खट्टे फल या उनके जूस का अगर दूद पीने की आस पास किया जाए तो इससे ग्यास, पेट में इंफेक्शन, पेट दर्ड, लूज मोशन हो सकते हैं पाइनेपल के अंदर ब्रोमेलेन नामक इंजायम पाये जाता है जो की दूद के साथ मिल जाने पर हमारे शरीर पर उल्टा प्रभाव डालता है औ अर्साथ ही, दही को कभी भी बहुत तेज आज पर नहीं पकाएं दही के साथ ज्यादतर फलो का मिल नहीं जम पाता है क्योंकि ठंडा होने की वचे से इसमें फलोगो डाल कर खाने से ये हमारे शरीर में कफ की मात्रा को बढ़ाता है ये कफ हमारे फेफोरों में जाकर जमत बलॉकेज कर सकता है उड़त की दाल और दही को साथ में खाने से ये हमारे शरीर का बलड प्रेशर तेजी से बढ़ा देता है इसलिए जिन लोगों को हाई प्लन प्रेशर की समस्या है उन्हें दही बड़े जासे चीजों से दूर रहना चाहिए आईड़ेड की नजरिय से रात्तरे के समय दही का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्योंकि रात के समय दही खाने से हमारे भोचन पचने की प्रकिरिया थिमी हो जाती है जिसके वज़े से पेट से संबंदित भीमारइया होने की संभावनाएं बढ़ जाती है इसके अलावा बियर, कोल्डरिंग, सोडा और शराब आदे के साथ नमकीन चीजे जैसे कि मुमफली आदे का सेवन करना सबसे ज़्यादा आम कॉंबिनेशन बन गया है पानी और चाय के बाद बियर दुनिया में सबसे ज़्यादा पी जाने वाली चीजों में से तीसरे नमबर पे आता है और ज़्यादा थर लोगों को ये पता भी होता है कि बियर, शराब और कोल्डरिंग आदी का सेवन करने से हमारे शरीर का पानी सूपता है और हमारी बोडी दिहाइडरेट होती है ऐसे में इसके साथ नमकीन दाने ये जादा नमक वाले चीजे खाने से हमारे शरीर में सोडियम की मातरा दोगुने तेज रफ्तार से बढ़ने लगती है और बढ़ा हुआ सोडियम भी हमारे शरीर में मौझूद पानी को तेजी से खत्म करने लगता है शरीर में पानी की कमी होने के वज़े से घबरहट, चक्कराना, पेट खराब और food poisoning होने के काफी chances बढ़ जाते हैं और साथी लगातर ऐसा करने से पेट की चरबी और तोंध बाहर निकलने लगती है इसके लावा घी भी उन चीजों में से एक है जिनका इस्तमाल करते समय थोड़ी सावधानी बरतना बहुत आविशक होता है घी को कभी भी तांबे या कौपर के बरतन में नहीं रखें क्योंकि घी का तांबे के साथ मेल होने पर वो पूरी तरह से खराब हो जाता है और हमारी सिहत के लिए हानिकारक हो जाता है इसी तरह घी और शहत को आपस में मिला दिया जाए तो इसकी तुलना जहर के बराबर की गई है और इसका सेवन करने से काफी हानिकारक पर नाम भी हो सकता है शलाट में खाय जाने वाली कुछ बहुत ही साधरन चीजे भी गलत समय और गलत चीजों के साथ खाने पर वो विरुद आहर बन सकती है उधारन के लिए खीरा और टमाटर दोनों ही सलाट के तोर पर खाय जाने वाली सबसे प्रचलित चीजे हैं इसलिए हमारे घर से लेके होटल्स और शादियों में भी खीरे और टमाटर को एक साथ दिया जाता है लेकिन हाल ही में किये गए एक रिसर्च के मताबिक खीरे और टमाटर में पाये जाने वाले तत्व एक दूसरे के विरुद होते हैं साथ ही इन दोनों के पचने का समय भी अलग-अलग होता है जो कि हमारे पेट को कनफ्यूस करता है इसलिए अगर इन दोनों को साथ में खाया जाए इन दोनों चीजों से मिलने वाले जरूरी पोषक दत्व तो हमें नहीं मिलते बलकि इसकी वज़़े से पेट भारी होने और पेट फुलने की संभावनाए ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए कोशिश करें कि टमाटर और खीरे को एक साथ ना खाए कई लोग सलाद का सेवन खाना खाने के बाद करते हैं जो कि बिलकुल गलत होता है क्योंकि सलाद ठंडा होने के वज़़े से भोजन के साथ ही खाना जरूरी है भोजन कर लेने के बाद सलाद खाने से खाना पचने की गपी धीमी हो जाती है जिससे की गैस और एसिडिटी हो सकती है अगर आप सलाद में गाचर खाते हैं तो उसके साथ नीम्बू का सेवन ना करें क्योंकि गाचर में नेम्बू का रस मिलाकर खाने से हार्ट बर्न और यूरीन से सम्मंदित परिशानिया हो सकती है सलाद में मूली सामिल होने पर इसे खाने के बाद दूद या केले का सेवन ना करें दूद की तरह ही शहद भी एक ऐसी चीज है जो कि हमें किसी जीव के जरिये प्राप्त होती है शहद का सेवन घी, मुली और अंगूर जैसे फलों के साथ ना करें और इसे ऐसे चीजों में कभी मिक्स ना करें जिसे पकाया जा रहा हो या गरम किया जा रहा हो, क्योंकि शहद पकने के बाद हमारे सेवन के लिए हानिकारक हो जाता है कहा जाता है कि शाकाहरी लोगों के मुकाबले मांचाहरी लोगों के शरीर में जादा बिमारिया होती है लेकिन केवल मांस आधिका सेवन करने से बिमारियां उत्पन नहीं होती बलकि जब इसे गलत समय या गलत चीजों के साथ खालिया जाता है तभी इससे कोई बिमारी पैदा होती है मचली अंडा और मांस के साथ दूद तही, चीज, अंकुरित आहर, आलू तथा स्टार्च वाली चीजे बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए और किसी भी तरह की मांस को कभी भी तिल के तेल में नहीं पकाना चाहिए बहुत सारे लोग नॉन वेजिटेरियन फूड के साथ आलू और मैदे से बनी चीजे खाना पसंद करते हैं होटेलों में मिलने वाले तरह-तरह की रोटियां और रेस्टरों में मिलने वाले बर्गर मांसहारी चीजों के साथ आलू तथा मैदे से बनी हुई चीजे खाने की सबसे अधिक आम जगा बन गई है खाने में चाहे इनका स्वात बहुत अच्छा लगता हो लेकिन इन दोनों को साथ मुमिला देने से ये हमारे शरीर के लिए हानिकारक बन जाते हैं क्योंकि आलू और मैदे के अंदर स्टार्च की मात्रा अधिक होती है स्टार्च को पचाने के लिए हमारे पेट को अल्डरलैटिक याने की शारियता की जरूरी होती है और वहीं दूसरी तरफ मांस में पाये जाने वाले प्रोटीन को पचाने के लिए हमारे शरीर को एशिडिक याने की अमलियता की जरूरत पढ़ती है दोनों को साथ में खाने से इसमें मौजूद प्रोटीन हमारे शरीर में पूरी तरह नहीं पहुच पाता और मुटापा, गैस, तता शुगर और कॉलिस्टोल की मात्रा हमारे शरीर में दो गुनिर अफ्तार से बढ़ जाती है जो कि डाइवेटीस और दिल से सम्मन्दित बिमारियों को जन्द देती है जब भी आप भोजन करें तो भोजन करने के साथ-साथ या भोजन करने के तुरंट बाद ठंडी चीज़े जैसे की कोल्ड रिंग और आइस्क्रीम या बहुत चादा गर्म चीज़े जैसे की चाई या कॉफी का सेवन बिल्कुल ना करें क्योंकि ऐसा करने से भोजन से मिलने वाले पोशक तत्व तो खतम होते ही है साथ ही खाना भी ठीक तरीके से नहीं बच पाता है कभी भी चाई या कॉफी जैसे गर्म ताशिर वाली चीज़ों का सेवन करने के बाद ठंडा पानी या खटे या पानी वाले पनलों का सेवन बिल्कुल ना करें क्योंकि ऐसा करने से गले का इंफेक्शन और सर्देखासी होने की संभावना बढ़ जाती है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो उमिद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारी चैनल Health Tips इंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉलेशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए ने घरे लूपचारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए खुश रहें, हल्दी रहें, फिट रहें, थैंक यू दोस्तो हमारी वीडियो को लाइक करे, शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके